हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज हम आपके साथ बात कर रहे हैं आपके अपने मंथली राशिफल के विषय में, और ये जो मासिक राशिफल है नवंबर 2023 का है। और दूसरी बात यह है कि ये पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है और चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और आज जो हम इस कार्यक्रम के दौरान अपने आप मित्रगणों से जो बात करेंगे वो हम करेंगे जो वृश्चिक लगन राशि के हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो असेंडेंट बनता है। इसी के साथ अब क्योंकि चर्चा राशिफल की हो रही है साथियों, और राशिफल ग्रहों से संबंध रखता है, यूं तो ग्रहों से तो संबंध हर चीज का है धरती पर, इस पृथ्वी पर जो भी हैं चीजें, जीव हैं, जंतु हैं, हर कुछ ग्रहों के नियंत्रण में है, ग्रहों के द्वारा संचालित है। और देखिए, बहुत लोग इस प्रकार की सोच रखते हैं, कहते हैं कि अगर कुछ अच्छा काम हो जाता है तो वो अपनी बहुत अपने आप को ही क्रेडिट देते हैं, अपने आप को बहुत प्रश-, अपनी प्रशंसा करते हैं, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, मैं सिर्फ मैं ही कर सकता था, दूसरा कोई नहीं कर सकता था, कैसे किया है मैं जानता हूँ। लेकिन देखिए, पता है बात क्या है, अगर अच्छा होता है तो हम अपने आप को क्रेडिट देते हैं। जीवन में अगर कुछ निगेटिविटी आ जाती है, कोई उल्टा काम हो जाता है, गलत काम हो जाता है, तो हम भगवान से पूछते हैं, भगवान आपने ऐसा मेरे साथ क्यों किया, मैंने मुझसे कैसी ऐसी कोई कौन सी ऐसी भूल हो गई थी कि जिसका ये रिज़ल्ट मुझे मिला, आपने ऐसा मुझे रिज़ल्ट दिया। कहने का भाव ये हुआ कि गलत काम भगवान करते हैं, अच्छे काम सारे हम करते हैं। तो इस प्रकार की सोच जो है ये बिल्कुल गलत है, निराधार है, बेसलेस है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम तो, हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि जो भी चीज़ है सब ग्रहों के द्वारा ही संचालित है, चाहे हमारा दिमाग हो, चाहे हमारा शरीर हो, चाहे हाथ पांव हो, जो भी चीज़ जीवन में हो रहा है हमारे, सब कुछ ग्रहों के द्वारा हो रहा है। एवरीथिंग हमारे जीवन से related to our life is governed by the planets. ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो साथियों, अब क्योंकि ग्रहों की बात चल रही है तो आपको हम बताना चाहेंगे कि भाई नवंबर 2023 में जो ग्रहों की स्थिति गोचर में रहेगी, आसमान में रहेगी, उसी के आधार पर, उसी के बेस पर जो हम आपसे राशिफल की चर्चा करेंगे वो उसी के बेस पर करेंगे और बताएंगे कि भाई किस क्षेत्र में हमारे जो आप वृश्चिक लगन राशि के मित्र हैं आपको किस किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना कहाँ कहाँ पर किस प्रकार की रहेगी और कब कब किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको मिलने की संभावना अधिक है। लेकिन उससे पहले गोचर में जो वो स्थिति रहेगी ग्रहों की, उससे भी हम आपको संक्षेप में अवगत कराएंगे। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पर एक चार्ट डिस्प्ले हो रहा है। ये आप जो हमारे वृश्चिक लगन राशि के मित्र हैं उनका ही लगन चार्ट है और उसमें ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है और ये आप भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं, आपकी सुविधा के लिए ऐसा किया है हमने कि कौन सा ग्रह किस राशि में है, किस भाव में बैठा है, किस ग्रह के साथ युति बनी है, उसका संबंध बना है, किस ग्रह के साथ वो कंबस्ट है और कंजंक्शन है उसकी, कंबस्ट है वो भी बताएंगे आपको, कंबस्ट है या नहीं है, या डायरेक्ट है या रेट्रोग्रेड है, ये सारी जानकारी भी आपको संक्षेप में देंगे हर ग्रह के विषय में, प्रत्येक ग्रह के बारे में। तो साथियों आइए इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक और अच्छी बात आपसे कर दें, वो ये है कि पिछले काफ़ी लंबे समय से जो ग्रहों की स्थिति थी गोचर में वो काफ़ी प्रतिकूल थी। जी हाँ, कुछ अशुभ योग भी बन रहे थे कुछ ग्रहों के कारण, जैसे राहु और बृहस्पति के कारण चांडाल दोष, उसके कारण भी जातकों को बहुत ही प्रतिकूल परिणामों को झेलना पड़ा है। लेकिन अब धीरे धीरे काफ़ी ग्रहों की स्थिति में सुधार हो गया है, कुछ हो रहा है और कुछ इस महीने के अंत तक हो जाएगा, जो बचेंगे एक दो ग्रह, और वो अब आपको जब हम ये जानकारी देंगे इससे आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले बात करेंगे सूर्य ग्रह की। सूर्य ग्रह जो है वृश्चिक लगन राशि के चार्ट में द्वादश भाव में अपनी नीच राशि तुला में बैठे हैं अपने मित्र मंगल के साथ। अब क्योंकि मंगल और सूर्य की युति है, कंजंक्शन है, तो यहाँ पर मंगल जो है वो कंबस्ट पोजीशन में हो गए। कोई भी ग्रह जो सूर्य के नज़दीक आ जाता है, एक निश्चित एंगल पे आकर के, एक निश्चित डिग्री पे आकर के वो कंबस्ट हो जाता है, अस्त हो जाता है। और अस्त ग्रह कभी भी शुभ परिणाम ज़्यादा नहीं दे पाता है। तो यहाँ पर मंगल अस्त हो गए। लेकिन क्या है कि सूर्य अपना राशि का परिवर्तन करेंगे 16 नवंबर को और अपनी इस नीच राशि से निकल जाएंगे। और निकल करके कहाँ जाएंगे? लगन भाव में जाएंगे। आप वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके चार्ट में मंगल के घर में जाएंगे। मंगल की राशि वृश्चिक में, लगन भाव में, जहां पर 8 नंबर लिखा है, जहां पर आप बुध को बैठा हुआ देख रहे हैं, वहां चले जाएंगे और माह के अंत तक वहां रहेंगे। और इतना ही नहीं, उसी दिन 16 नवंबर को मंगल भी अपना राशि का परिवर्तन करेंगे और अपनी सम राशि तुला से निकल करके और अपनी स्वयं की राशि वृश्चिक में सूर्य के देव के साथ साथ वो चले जाएंगे और सूर्य के साथ रहेंगे पूरे माह अपनी खुद की राशि में, 16 नवंबर ऑनवर्ड्स। बुध की बात कर लेते हैं। बुध भी जो है, जहां पर आप देख रहे हैं वृश्चिक राशि में बैठे हुए, ये यहां पर 6 नवंबर को आ रहे हैं और जब ये निकल करके आएंगे, सूर्य और मंगल का साथ छोड़ करके आएंगे, अपनी मित्र राशि तुला से निकल करके आएंगे, द्वादश भाव से लगन भाव में आएंगे, तो ये भी मार्गी और अस्तावस्था में ही आएंगे यहाँ, क्योंकि सूर्य का साथ छोड़ करके आ रहे हैं। और जब ये यहाँ आएंगे 6 नवंबर को, तो 11 नवंबर को ये पश्चिम में उदय हो जाएंगे, तो जाकर के इनकी पोजीशन जो है वो बेटर होगी 11 नवंबर को जब ये उदय होंगे। और 27 नवंबर तक ये यहाँ बने रहेंगे वृश्चिक राशि में, अपनी समराशि में। लेकिन 27 को ये फिर अपना राशि का परिवर्तन करते हुए और ये चले जाएंगे धनु राशि में, सेकंड हाउस में, जहाँ 9 नंबर लिखा है, 27 नवंबर को। फिर महीने के अंत तक ये वहीं बने रहेंगे। अब बात कर लेते हैं गुरु बृहस्पति की। गुरु बृहस्पति जो है ये मेष राशि में बैठे हुए हैं, छठे भाव में हैं और अब अकेले हैं 30 अक्टूबर के बाद से, क्योंकि 30 अक्टूबर तक तो इनका राहु जैसे पापी, अशुभ और क्रूर ग्रह के साथ संबंध बना हुआ था, जिसके कारण चांडाल दोष का निर्माण हो रहा था, बहुत ही अशुभ योग था। लेकिन 30 अक्टूबर से बृहस्पति का उनका साथ छूट गया है और बृहस्पति अब अकेले हैं, पहले से ज़्यादा बेटर स्थिति में। बस थोड़ी कमी रह गई है बृहस्पति में कि अभी ये उदय तो हैं, लेकिन ये वक्री स्थिति में, रेट्रोग्रेड पोजीशन में, उल्टी चाल चल रहे हैं। और ये अभी पूरे महीने उल्टी चाल इनकी रहेगी, नेक्स्ट मंथ जा करके कहीं ये मार्गी होंगे तो, लेकिन छठे भाव में ही रहेंगे, कहीं राशि परिवर्तन इनका इस महीने नहीं होगा। बात राहु की कर लेते हैं। राहु भी 30 अक्टूबर को जा चुके हैं मीन राशि में, अपनी समराशि बृहस्पति के घर में। तो कहीं ना कहीं हम ये कहेंगे कि उधर बृहस्पति की स्थिति में भी सुधार हुआ है, उधर राहु की में भी हुआ है। राहु भी अपनी समराशि में आ गए अपनी शत्रु राशि से निकल करके, और ये पूरे महीने यहीं रहेंगे अपनी। ये तो काफ़ी लंबे समय तक रहेंगे, 1.5 वर्ष रहते हैं एक राशि में राहु और केतु। शनि की बात कर लेते हैं। शनि जो है अपनी स्वयं की राशि कुंभ में है, फोर्थ हाउस में है, उदय है, लेकिन ये भी वक्री चल रहे थे, उल्टी चाल। अब ये भी 4 नवंबर को मार्गी होने जा रहे हैं। यहाँ पर शनि की स्थिति में भी बहुत अच्छा सुधार हो जाएगा 4 नवंबर से, ये भी काफ़ी मजबूत स्थिति में आ जाएंगे शनिदेव। और अब इसके बाद बात करेंगे केतु की। केतु जो है वो भी पूरे माह अपनी सम राशि कन्या में एकादश भाव इलेवेंथ हाउस में, जहां पर 6 लिखा हुआ है, जहां पर वो बैठे देख रहे हैं आप, वो वहीं रहेंगे। और अब बात कर लेते हैं किसकी, शुक्र की। तो देखिए शुक्र ग्रह जो है ये 3 नवंबर को अपनी शत्रु राशि सिंह से निकलेंगे, दशम भाव से, जहां पर 5 लिखा, लिखा हुआ है, वहां से निकलेंगे। और फिर ये अपनी मित्र और नीच की राशि कन्या में इनका प्रवेश होगा इलेवेंथ हाउस में।
और वहां पर ये उनतीस नवंबर तक बने रहेंगे नीच राशि में शुक्रदेव, और अपने मित्र ग्रह केतु के साथ। हालांकि केतु तो अशुभ ग्रह है, क्रूर और पापी ग्रह मानते हैं उनको, उनका इनको साथ मिलेगा, उनके साथ इनका कंजंक्शन होगा। और फिर ये उनतीस नवंबर को अपना राशि परिवर्तन दोबारा करेंगे शुक्र, और अपनी इस नीच राशि कन्या से निकल करके ये अपनी स्वयं की राशि तुला में प्रवेश करेंगे। तो मैं यहाँ पर यह कहना चाहता हूँ, अकेले एक शुक्र ऐसे ग्रह रह जाएंगे कि जिनकी स्थिति कुछ ज़्यादा कमज़ोर रहेगी नीच राशि में होने के कारण पूरे महीने तीन नवंबर से उनतीस नवंबर तक। लेकिन उनतीस नवंबर तक जो ये खराब रिजल्ट्स आपको देंगे, तीन नवंबर से लेके उनतीस नवंबर के बीच, उनतीस नवंबर को जब इनका राशि परिवर्तन होकर के अपने घर में जाएंगे अपनी राशि में, तो ये जितना भी नुकसान इनके द्वारा जातकों को हुआ है वो सारी भरपाई ये वहाँ जाकर के करेंगे उनतीस नवंबर के बाद। तो ये थी वो स्थिति ग्रहों की जिससे अभी हमने आपको अवगत कराया, जो गोचर में रहेगी नवंबर 2023 में। आइए अब इसी के आधार पर आपसे बात करते हैं आपके राशिफल को लेके कि सबसे पहले बात करेंगे कि करियर कैसा रहेगा आपका, प्रोफेशन कैसा चलेगा वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं। साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए उधर तो शनि की दृष्टि पड़ रही है आपके दशम भाव पे, दूसरा जो आपके करियर के लॉर्ड हैं सूर्य है वो भी नीच राशि में है। तो आपके लिए माह के आरंभ से ही क्या माह इस महीने से पहले से ही, अक्टूबर से ही स्थितियां काफ़ी प्रतिकूल हैं और रहेंगी, और ये रहेंगी 16 नवंबर तक। एक नवंबर से लेके 16 नवंबर तक का जो समय है आपके लिए कठिनाइयों का समय है, परेशानियों का समय है अपने कार्य क्षेत्र में, चाहे आप रोजगार में हैं या व्यापार में हैं। तो आपको बहुत सूझबूझ के साथ अपने कार्य करने हैं, किसी के साथ वाद विवाद में नहीं पड़ना है, किसी के साथ हीटेड आर्गूमेंट नहीं करने हैं, अपना पेशेंस से काम लेना है, बहुत धैर्य रखना है, गुस्सा क्रोध ये सब चीज़ों से दूर रहना है। तो क्योंकि समय आपके अनुकूल नहीं है, तो इसमें मैंने कहा कि चैलेंजेस काफ़ी रहेंगे, परेशानियां भी रहेंगी, बाधाएं भी आएंगी और भी बहुत कुछ चलेगा। और इसके साथ साथ लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो आपका विरोधी पक्ष है वो आपका चाहते हुए भी कोई नुकसान नहीं कर पाएगा, लेकिन परेशानियां कम नहीं रहेंगी। और क्योंकि शनि की ढैया भी चल रही है तो उसके कारण भी मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। आप वृश्चिक जो हमारे लगन राशि के मित्र हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये परेशानियां आपके लिए पूरे महीने ही बनी रहेंगी, नहीं, बिल्कुल नहीं। एक अभूतपूर्व बदलाव दिखाई देगा आपको, ट्रिमेंडस चेंजेस सिक्सटीन्थ नवंबर ऑनवर्ड्स, यानी कि सोलह नवंबर के बाद से आपको अपने कार्य क्षेत्र में, अपने करियर में बहुत अच्छे चेंजेस नजर आएंगे, उन्नति के रूप में, अच्छे अवसरों के रूप में, सफलता के रूप में।
सभी कुछ चीज़ें आपके लिए बहुत पॉजिटिव आ रही हैं 16 नवंबर ऑनवर्ड्स। तो इसलिए ज़्यादा परेशान ना हो, घबराएं ना, चिंतित ना हो, टेंशन में ना रहें। बहुत शॉर्ट पीरियड है 16 नवंबर तक का। उसके बाद क्या होगा, सूर्य अपना राशि परिवर्तन कर लेंगे, अब वो आ जाएंगे लगन भाव में, साथ में मंगल भी आ जाएंगे उनके। और जब ये सूर्य और मंगल की युति यहाँ पर भी रहेगी तो आपके मान और सम्मान में वृद्धि होगी, आपका प्रभुत्व जमेगा और जो कमियां खामियां आपके अंदर लोगों को नजर आ रही थी वो सारी कमियां आपकी एक क्वालिटी में बदल जाएंगी, एक अच्छी विशेषताओं में बदल जाएंगी। वही जो लोग आपके अंदर कमियां देख रहे थे वही लोग अब आपके अंदर एक योग्यता देखेंगे, एक एबिलिटी देखेंगे कि साहब ये तो बड़ा काबिल आदमी है, पता नहीं कैसे उस समय क्या हुआ ये समझ में नहीं आया, वरना ये तो बंदा बहुत अच्छा रिजल्ट ओरिएंटेड बंदा है, इसके अंदर तो ये तो बहुत ही मल्टी टैलेंटेड बंदा है। तो कुछ इस प्रकार का आपका एक लोगों के दिमाग पर इन्फ्लुएंस बनेगा, प्रभाव बनेगा और लोग आपकी प्रशंसा किए बगैर रह नहीं पाएंगे आपके कार्यों की। लेकिन एक बात अच्छी है कि हम जो ये बात आपसे कह रहे हैं कि आप बहुत संयम से, धैर्य से रहें, माह के आरंभ से माह के मध्य तक आप रहेंगे। अगर हम ना भी कहें तो भी आप रहेंगे और आप सारी चीज़ों को बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से हैंडल करेंगे। बेशक चाहे वो उस समय का जो पीरियड है, जो ड्यूरेशन है, वो आपके फेवर में ना हो, समय ग्रह आपके फेवर में बेशक ना हो, चीज़ें चाहे सारी आपके अगेंस्ट में जा रही हो, बावजूद उसके आप अपना पेशेंस भी नहीं लूज़ करेंगे, क्योंकि बुध लगन भाव में बैठे हैं, बुध आपको कंट्रोल करेंगे और आप अपनी बुद्धि से सारी चीज़ों को हल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप ये गलतफहमी में ना रहें कि 16 नवंबर के बाद जो एकदम बदलाव आएंगे, बढ़िया बदलाव आएंगे, बेटर चेंजेज होंगे आपकी लाइफ में, कि वो आपने कर दिए। नहीं, ये सब ग्रहों के कारण हो रहा है। जो खराब था वो भी ग्रहों के कारण था और जो अच्छा होगा वो भी इन ग्रहों के ही कारण होगा। और आपके साहस में वृद्धि होगी, हर बहुत ही साहसिक आप स्टेप्स ले पाएंगे और जो स्टेप्स आप लेंगे वो भी बहुत अप्रिशिएबल स्टेप्स होंगे और उनका भी बहुत आने वाले समय में आपको हर तरीके से लाभ मिलेगा। और जहाँ भी आप कार्यरत हैं, जिस फील्ड में भी जुड़े हुए हैं, जिस फील्ड से भी, उन उस फील्ड से के लोगों को भी उसका लाभ मिलेगा। तो बहुत कुछ आपके द्वारा अच्छी चीज़ें होने वाली हैं 16 नवंबर ऑनवर्ड्स। और आपको बता दें कि देखिए, जहाँ तक इनकम का प्रश्न है, इनकम भी जो है महीने के आरंभ से लेकर माह के एक तरीके से 27 तारीख तक का जो समय है उसमें बेशक चाहे इतनी इनकम आपको ना रहे, थोड़ा सामान्य या उससे नीचे लेवल पे ही रहे, ठीक ठीक आय होती रहे, लेकिन 27 नवंबर से आपकी इनकम और आपकी सेविंग्स बहुत अच्छी जाएंगी, बहुत अच्छी, यानी कि वहां पर भी एक ट्रिमेंडस आपको चेंज नजर आएगा, इनकम में भी, धन के मामले में भी एक अच्छा बदलाव नजर आएगा और वो भी साउंड पोजीशन आपकी बनाएगा। 27 नवंबर से बुध के कारण ऐसा हो पाएगा। और धन की स्थिति अच्छी रहेगी, बेटर रहेगी, धन का इन्वेस्टमेंट कहीं अच्छी जगह कर पाएंगे, सेविंग्स आप अच्छी अपनी कर पाएंगे, ये सब बहुत अच्छा रहेगा। सुख सुविधाओं में कमी रहेगी, सुख सुविधाओं के होते हुए भी आप उन सुख सुविधाओं का भरपूर तरीके से लाभ लेने में सक्षम नहीं रहेंगे। क्यों? आपका सारा फोकस अपने करियर और अपनी दूसरी जिम्मेदारियों पर अधिक बना रहेगा, आपका टाइम उधर आप ज़्यादा डिवोट करेंगे। इन कारणों के रहते हुए आप सुख सुविधाओं से थोड़ा वंचित रह सकते हैं। अब आपसे बात करेंगे प्रेम संबंधों को लेकर के। देखिए, प्रेम संबंधों की जहां तक बात है, आपका प्रेमी या प्रेमिका जिसके साथ भी आपका अफेयर चल रहा है या आप रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ मैं बता दूं, उनके साथ आपके खटपट होने के चांसेस कुछ ज़्यादा बन रहे हैं। जी हाँ, और इसमें जो कुछ आपके मित्र हैं, चाहे आपके या उनके, उनका एक ये बहुत ही वाइटल रोल प्ले करेंगे वो आपके बीच में तनाव पैदा करने में, ये मैं बता बताना चाहूँगा। और आप भी कुछ ऐसी गलती कर देंगे, आप भी कुछ बिना सोचे और समझे, आप भी शायद जल्दी से ही क्विकली डिसीजन ले लें कि भाई, और ये मान लें कि मेरा मित्र जो है जिसके साथ आपकी मित्रता है, रिलेशन में है या अफेयर है, कि हाँ इसी की गलती है, लेकिन ऐसा नहीं होगा वास्तविक वास्तविकता में। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझनी है। तो ये महीना कुछ खटपट वाला ही है आपके फियांसी के साथ, लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग से और समझदारी से काम लेना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें नॉर्मल रहें। और अपने साथी को भी समझाना पड़ेगा पहले से ही एडवांस में कि भाई नवंबर का महीना हम लोगों के लिए कुछ बहुत फेवरेबल नहीं है, हमारे आपस के में तनाव रह सकता है, ग्रहों का कुछ इस तरीके का संकेत है और इसमें कुछ हमारे और आपके मित्र लोग जो हैं वो ही कुछ गड़बड़ कर सकते हैं या दूसरे लोग, तो उनसे हमें सबको से सावधान रहना है हम हम दोनों को। आगे बात करते हैं वैवाहिक संबंधों की कि वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। देखिए, वैवाहिक संबंध आपके एक नवंबर से लेके 27 नवंबर तक की मैं बात कर लूं, अच्छे रहेंगे।
हाँ, 16 नवंबर से और माह के अंत तक थोड़ा सा जरूर ये है कि बीच बीच में तनाव भी हो जाएगा, गर्मा गर्मी, आर्गूमेंट्स, हीटेड आर्गूमेंट्स भी हो सकते हैं। लेकिन 27 नवंबर, 16 नवंबर से 27 नवंबर के बीच में हीटेड आर्गूमेंट्स होने के बाद भी आपके बीच में कंप्रोमाइज़ भी होगा, कुछ ऐसी स्थिति भी रहेगी। तो साथियों, अब आगे से आपसे बात करेंगे आपके पारिवारिक संबंधों की। पारिवारिक संबंध आपके नॉर्मल रहेंगे, ना बिगड़ेंगे ना बनेंगे, बस नॉर्मल चलते रहेंगे। लेकिन हाँ, 27 नवंबर के बाद इनमें और अधिक सुधार देखने में आएगा, या ये कहा जाए कि और अधिक कॉर्डियल रिलेशंस आपके रहेंगे अपने परिजनों के साथ। अब आपसे बात करते हैं, आप जो छात्र लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनकी एजुकेशन को। साथियों, मैं आपसे एक बहुत ही अहम बात करना चाहता हूँ, वो ये वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं और विशेष तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं, आपके अंदर टैलेंट की कमी नहीं है, टैलेंट भरपूर है, लेकिन टैलेंट वो किस काम का जब तक उसका पूरा सही समय पर उसका सदुपयोग ना किया जाए या उपयोग ना किया जाए, वो टैलेंट बेकार है। तो जो आपके पास, जो आप इतने इंटेलिजेंट हैं, इतनी आपके पास नॉलेज है, सब कुछ है, अगर आप उसका समय पर सदुपयोग नहीं करते हैं या उसको यूटिलाइज नहीं करते हैं तो उसका क्या बेनिफिट मिलना है? कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पर हालात कुछ ऐसे ही हैं कि देखिए, सब कुछ है आपके पास, लेकिन अब आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप उसको कितना यूटिलाइज कर रहे हैं। अगर आप उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं तो रिजल्ट्स आपके ऐसे जाएंगे, और अगर आप उसका प्रॉपर यूटिलाइज कर रहे हैं तो रिजल्ट्स आपके एप्रिशिएबल रहेंगे। ये भी हम आपको बता दें। तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की आप स्टूडेंट्स को नवंबर 2023 में संभावना है, और यही स्थिति संतान पक्ष की भी रहेगी। माता पिता से कहना चाहेंगे कि देखिए, आपके जो बच्चे हैं उनमें टैलेंट की कमी नहीं है, योग्य हैं, सब कुछ है, लेकिन वो योग्यता तभी है कि जब उसका समय पर इस्तेमाल किया जाए। अगर हम योग्यता को अपने अंदर लेकर के बैठे रहेंगे, अपने टैलेंट को अंदर लेकर के ही बैठे रहेंगे और उसका उपयोग नहीं करेंगे सही समय पर, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता, वो बेकार है फिर। तो इसलिए अपने बच्चों को यही समझाएं कि भाई आप अपने योग्यता का पूरा उपयोग करें, यूटिलाइज करें उसको, ताकि उसके अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल सकें। स्वास्थ्य की बात कर लें, आप वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, मैं स्वास्थ्य की बात कर रहा था, मैंने आरंभ में कुछ इस बात का जिक्र किया था, लेकिन मैंने कहा था कि जब स्वास्थ्य के टॉपिक पर आएंगे तब आपको बताएंगे। वो बात ये थी कि 16 नवंबर से और एक तरीके से सोलह नवंबर भी कह सकते हैं और भाई सोलह नवंबर तक भी कह सकते हैं, मतलब इस माह कह सकते हैं। एक नवंबर से ही मान के चलें आप, एक नवंबर से लेकर के और सोलह नवंबर तक तो विशेष रूप से आपको आंख या दांतों से संबंधित समस्या बन सकती है, स्वास्थ्य से संबंधित, आंख या दांत या आंख और दांत दोनों की ओर से वृश्चिक लगन राशि के मित्रों को। साथ में पूरे महीने इनडाइजेशन की समस्या भी रहेगी, पेट से संबंधित रोग आपको परेशान करेंगे, जैसे इनडाइजेशन है, गैस्ट्रिक ट्रबल है, अपच है, ये इस तरह एब्डोमेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको परेशान अधिक करेंगी। तो अपने खान पीन का, अपनी दिनचर्या का, अपने डेली रूटीन लाइफ का जो है उसको अच्छी तरीके से आप फॉलो करें और थोड़ा सा स्ट्रिक्टली फॉलो करें, मैं तो ये कहूँगा। और खान पीन का ध्यान रखें, समय पर लें, जो भी डाइट लेते हैं आप उसको शेड्यूल बना करके चलें, उसको फॉलो करें, अन्यथा आपके लिए समस्या ज़्यादा रह सकती है। तो साथियों, ये था आप वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली राशिफल नवंबर 2023 का। अब हम आपको देने जा रहे हैं वो सरल, आसान और कुछ अचूक उपाय। अगर आप इन उपायों को करेंगे तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ तो मिलना ही है। सबसे पहला उपाय है सूर्यदेव। अगर आप चाहते हैं कि पहले 16 दिन जो हमने आप वृश्चिक लगन राशि को कहा है कि भाई आपके करियर में आपके लिए समस्याएं अधिक हैं, तो आपको सूर्यदेव को जल देना है। तांबे के कलश से एक चुटकी उसमें रोली या कुमकुम मिला करके एक लाल फूल भी अगर डाल सकते हैं, गुलाबी नहीं, गुलाल ये अपने जो गुलाब का फूल होता है वो नहीं, रेड कलर फ्लावर वो आप डालें और सूर्यदेव को अर्घ दें। साथ ही जिस समय अर्घ दे रहे हैं उसी टाइम पर आप ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का मन ही मन जाप करना है 108 बार। इसके अतिरिक्त क्योंकि मामला सीधा सीधा जुड़ा हुआ है आपके करियर से, तो आप आदित्य हृदय स्तोत्र का भी पाठ घर में बैठ करके प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त करके जब जल अर्घ दे करके आएंगे सूर्यदेव को, उसके बाद पूजा घर के सामने बैठ करके करें। और पहले 16 दिन में जो भी रविवार का दिन आएगा उस दिन गेहूं जो होता है कनक, ये आप दान करें। तांबा भी आप दान कर सकते हैं, कॉपर, ये भी आप दान करें तो अच्छा रहेगा आपके लिए। और दूसरा उपाय, दूसरा उपाय आपके लिए बनता है कि आप मंगलवार के दिन हनुमान जी की प्रतिमा पर एक तो केवड़े का इत्र जरूर चढ़ाएं, साथ ही जो चबाने वाला पान होता है, गुलकंद का मीठा पान बीड़ा, वो आप हनुमान जी के श्री चरणों में जाकर के चढ़ाएं। बेसन के लड्डू या बूंदी का प्रसाद चढ़ाएं और वहीं पर आप सरसों के तेल का दीपक जलाएं। और अगर हो सके, अगर इनमें से आप कुछ भी कर सकते हैं, जो भी आपको आसान लगता है। जो मोली होती है उसमें आप पान के पत्ते बांध लें और उनकी माला बना लें, वो आप हनुमान जी को चढ़ाएं। ग्यारह की बना लें, ग्यारह जो पान के पत्ते होते हैं, और वहीं पर बैठ करके आप मंगल स्तोत्र का पाठ करें और हनुमान जी की आरती करें। और तीसरा उपाय आपको ये करना है कि माँ लक्ष्मी जी की पूजा जरूर करनी है। अगर आप चाहते हैं कि धन की स्थिति आपकी बेहतर रहे तो माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करें और लक्ष्मी सूक्त का पाठ नियमित रूप से आपको करना है और सफ़ेद चंदन का तिलक अपने माथे पर जरूर लगाना है। नियमित रूप से घर से जब निकलें तो तिलक लगा करके निकलें, तो आपकी स्थिति धन की बेहतर होगी। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं उनका मंथली राशिफल नवंबर 2023 का उपायों के साथ। आपको पसंद आया है तो साथियों इसको लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग इस जानकारी का लाभ अधिक से अधिक ले सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे तैयार होंगे वे नोटिफिकेशंस के साथ सीधे आप तक पहुंचें, तो उसके लिए फिर आपको बेल आइकन पुश करना है। जी हाँ, इसी के साथ अब हम अपने कार्यक्रम का यहाँ पर समापन करना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी मित्रों से लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।